एपिसोड 22 की शुरुआत अगले दिन सुबह से होती है, जहां सांगजी जाशु के लिए ब्रेकफास्ट बनाकर ऑफिस गई थी। साथ में उसने अपना ट्रैवल प्लान बुक जाशु के लिए रखकर गई थी। तो जाशु उनमें से जगह ढूंढता है घूमने जाने के लिए। फिर जब वो रात को ऑफिस से वापस आता है, सांगजी तब तक सो गई थी, तो उस पर अच्छे से ब्लैंकेट लगाकर सुला देता है। इस तरह से दोनों की एक दूसरे के लिए केयरिंग शेयरिंग चलती रहती है। फाइनली सांगजी की इंटर्नशिप का लास्ट डे आ जाता है, तो वो सभी स्टाफ्स को thank you कहती है और उन्हें गिफ्ट भी देती है। बॉस तो उसके डिजाइनिंग टैलेंट की बहुत ज्यादा तारीफ करते हैं। इवन उसे ये भी कहते हैं कि अगर उसे जॉब करनी हो तो वो यहीं पर कर सकती है, या फिर वो उसके लिए रिकमेंडेशन लेटर भी लिख देंगे। तो सांगजी उनका शुक्रिया अदा करती है। दूसरी ओर जियाशु की कंपनी का नया गेम लॉन्च होते ही काफी ज्यादा पॉपुलर बन जाता है, जिससे सभी लोग बहुत ही ज्यादा खुश होते हैं। इधर सांगजी शायू का भी शुक्रिया अदा करने जाती है और उसके लिए गिफ्ट भी लेकर जाती है और जाने से पहले उन्हें बताकर जाती है कि मैंने किसी का बॉयफ्रेंड नहीं चुराया, अगर आप जियांग की बेस्ट फ्रेंड हो तो आपको उसे साइकाइट्रिस्ट के पास ले जाना चाहिए, जिसके बाद आप सब समझ जाएंगी। ये कहकर वो चली जाती है। इधर जियाशु के टैलेंट की वजह से उसे कंपनी का चीफ प्रोग्रामर बनने का सजेशन दिया जाता है। डायरेक्टर और उनके हस्बैंड ने तो हेडक्वार्टर्स में इस बारे में बात भी कर ली है। तो जैशु उन्हें कुछ दिनों की छुट्टी की बात करता है, तो जैशु को छुट्टी मिल जाती है। तो सांगजी और जैशु बैठकर घूमने की प्लानिंग करने लग जाते हैं, जहाँ जैशु तो अम्यूजमेंट पार्क जाने के पीछे पड़ा था, पर सांगजी कहती कि ये बहुत बोरिंग है। जैशु उसे समझाने लग जाता है कि अम्यूजमेंट पार्क घूमने में उन्हें बहुत ज्यादा मजा आएगा। वहीं अगर पूरा दिन घूमते घूमते वो थक गई तो पास ही में होटल भी है जहाँ पर वो लोग रेस्ट कर सकते हैं। पर सांगजी तो असल में पैसों के बारे में सोचकर परेशान थी, क्योंकि इसमें बहुत ही ज्यादा खर्चा हो जाता। उसकी बात सुनकर जैशु समझ जाता है, तो उससे पूछने पर सांगजी कहती है कि उसे पैसों की चिंता नहीं है, वहाँ पर बहुत से लोग होंगे, इसीलिए वो अम्यूजमेंट पार्क नहीं जाना चाहती। इसके बजाय वो हिल स्टेशन में कैंपिंग पे चलने के लिए कहती है। इस पे जैशु उसे कहता है कि रात को वहाँ पर बहुत से कीड़े मकोड़े होंगे या कोई सांप या जानवर भी आ सकता है, या फिर हिल स्टेशन में तो बहुत जोर की बारिश भी होती है, ऐसा हुआ तो वो लोग कहाँ पे रुकेंगे। पर सांगजी को तो कैंप पे ही जाना था, क्योंकि वहाँ पर वो दोनों अकेले होंगे, जो कितना ज्यादा रोमांटिक होगा। तो फाइनली डिस्कस करने के बाद जैशु बीच कैंपिंग का आइडिया देता है, जो आइडिया सांगजी को भी काफी ज्यादा पसंद आता है, इसीलिए वो तो एक्साइटमेंट में कल सुबह सुबह ही जाने के लिए कह देती है। पर इनका बैड लक अगले दिन सुबह से ही बारिश शुरू हो गई थी, जो देख सांगजी तो बहुत सैड थी। तो जैशु उनके हॉल में ही कैंप सेटअप करने का आइडिया देता है, जिससे सांगजी तो बहुत खुश होती है। तो दोनों मिलकर टेंट बांधने लग जाते हैं। तो टेंट सेटअप करने के बाद उनका रोमांटिक मोमेंट चल ही रहा था कि सांगजी को उसकी मॉम का वीडियो कॉल आ जाता है, इसलिए वो जैशु को टेंट के अंदर से जल्दी से निकालती है और अपनी मॉम का कॉल पिक करती है। टेंट देखकर मॉम डैड पूछते हैं कि वो कहाँ पर है। सांगजी बताती कि वो कैंप पर आई है, तो मॉम उसे आसपास दिखाने के लिए कहती है। तो सांगजी बहाना मार देती है कि वो इसके फ्रेंड का फ्लैट है और बाहर बारिश हो रही है, इसलिए उसने अपने फ्रेंड के साथ फ्लैट के अंदर ही कैंपिंग कर रही है। तो मॉम उसे घर दिखाने के लिए कहती है। तो सांगजी जैशु को इशारा करती है, वो नीचे लेट जाता है। फिर सांगजी ऊपर ऊपर से मॉम डैड को रूम टूर देने लगती है। वहीं जैशु सांगजी के साथ उसके फोटोज को नीचे छुपा देता है, पर सांगजी का नीचे ध्यान ना होने की वजह से जैशु के पैर पर टकराकर वो उसके ऊपर ही गिर जाती है। बट लकीली कैमरे में जैशु नहीं दिखा था। अब इधर से सांगयान भी देख रहा था और वो समझ चुका था कि ये अभी जैशु के साथ है, इसलिए वो उसे थोड़ा टीज करते हुए कहता है कि तुम सच में किसी चीज से टकराई हो या फिर वहाँ पर कोई है जिससे तुम टकरा कर गिरी। सांगजी जल्दी से टॉपिक चेंज कर देती है और टेंट बांधने का बहाना करके कॉल काट देती है। इसके बाद जैशु और सांगजी तो लाइट्स डिम करके गेम्स खेलने ही बैठ जाते हैं और काफी मस्ती के साथ अपना हॉलीडे एंजॉय करते हैं। अगले दिन सांगजी के रूममेट्स भी वापस आ गए थे, जहां योशिन सांगजी के साथ उनकी यूनिवर्सिटी में होने वाले एक डिजाइन कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हैं। वहीं लान अपनी फीलिंग्स मिंग को बता देती है कि वो तो उसे पहले दिन से ही लाइक करती है जब से वो उसे मिली है। अभी के लिए तो मिंग भी उसे कोई जवाब नहीं दे पाता। ऊपर से लान ने तो पहले ही कह दिया था कि मुझे आंसर की कोई जल्दी नहीं है, इसलिए प्रेशराइज्ड फील मत करो, हम इसके बाद भी अच्छे दोस्त बन के रह सकते हैं। ऐसा बोल के वो तो मिंग को कुछ बोलने का मौका ही नहीं देती। तो मिंग उसे लाइक करता है या नहीं ये तो हमें अगले एपिसोड में ही पता चलेगा। इधर सांगजी और योशिन अपना अपना डिजाइन यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल साइट पर अपलोड कर देती है। अब नेशनल हॉलीडेज की छुट्टी थी, इसलिए सांगजी होम टाउन वापस चली आती है क्योंकि उसके मॉम डैड उसे बहुत मिस कर रहे थे। सांगयान उसे एयरपोर्ट से पिक करने आता है। रास्ते में तो उनकी बहस लगी हुई थी क्योंकि सुबह से सांगयान को जाशु ने कॉल कर करके परेशान कर दिया था ताकि वो सांगजी को पिक करने के लिए टाइम से पहुंच जाए। अब सांगजी अपने मॉम डैड से मिलकर बहुत ज्यादा खुश होती है, वहीं उसके मॉम डैड भी उसे देखकर बहुत ही ज्यादा खुश होते हैं। तो सांगजी फ्रेश होने के लिए अपने रूम में चली जाती है, जहां वो सबसे पहले जाकर जाशु को कॉल करती है। अब जाशु तो उसे बहुत ज्यादा मिस कर रहा था, इसीलिए वो कहता है कि मेरा तो मन कर रहा है मैं अभी तुम्हारे पास चला आऊं। उनकी यही सारी प्यारी प्यारी बातें चली रही थी कि तभी सांगजी की मॉम उसके रूम में चली आती है खाना लेकर, जो उसकी कुछ बातें सुन भी लेती है, पर वो अभी उसे कुछ नहीं कहती। उनके जाने के बाद सांगजी तो जाशु से मैसेज में बात करने लग जाती है, जहाँ जाशु उसे बताता है कि वो भी अपना काम खत्म करके वापस आ रहा है। जो सुन सांगजी तो बहुत खुश हो जाती है और अपना वही बॉक्स निकालती है जिसमें जैशु के साथ उसकी मेमोरीज वाली चीजें रखे हुए थे, जिसमें से वो जैशु का दिया हुआ मिल्क बॉटल निकालती है जिससे उसने अपना सीक्रेट बॉक्स बनाया था और हाई स्कूल के टाइम से वो अपने सारे सीक्रेट्स चिट्स में लिखकर इस बॉटल में रखती थी, जिसे देखकर वो कहती है कि अब जैशु सच में उसका बॉयफ्रेंड है, यानी कि इसने कुछ तो पहले इसमें लिखा था। इधर सांगजी की मॉम डैड को बताती है कि उन्हें लगता है कि सांगजी किसी को डेट कर रही है क्योंकि उन्होंने थोड़ी देर पहले उसकी बातें सुन ली थी। जो सुन डैड कहते कि हमें उसे इस बारे में बात करनी चाहिए और पूछ लेना चाहिए कि वो किसे डेट कर रही है। तो डैड डायरेक्टली पूछने के लिए उसके रूम में आ जाते हैं, तो वो दोनों आराम से उसे बिठाकर पहले तो पूछते हैं कि क्या वो किसी को डेट कर रही है। अब सांगजी के एक्सप्रेशन से ही वो समझ जाते हैं कि वो सच में किसी को डेट कर रही है, जिसके बाद उनका सवालों का पिटारा शुरू ही हो जाता है। वो कौन है, कितने साल का है, वो कहाँ पढ़ाई करता है, उसके पेरेंट्स कौन है, कहाँ रहता है, ये सब पूछने के बीच में वो सांगजी को कुछ कहने का मौका ही नहीं देते। बीच बीच में उसे एडवाइस भी दे रहे थे कि उसे अभी डेट नहीं करनी चाहिए क्योंकि वो अभी काफी छोटी है, तो ग्रेजुएट होने के बाद वो डेट कर सकती है। पर उनके सवाल सुनकर ही सांगजी तो भाई से मिलने का बहाना करके बाहर चली जाती है। तो मॉम डैड को थोड़ा डांटती है ऐसे डायरेक्टली उससे इस बारे में बात करने के लिए। वहीं तो जशु भी छुट्टी लेकर नानू सिटी यानी कि सांगजी की सिटी आ रहा था। अब सांगजी को पता था कि वो सबसे पहले अपने दोस्तों से मिलेगा, इसीलिए वो अपने भाई को थोड़ा मस्का लगाने आ जाती है ताकि सांगयान उसे अपने साथ ले जाए उनके फ्रेंड्स रीयूनियन में। अब सांगयान पहले थोड़ा नखरे तो करता है, पर आखिरकार सांगजी उसे मना ही लेती है। तो सांगयान उसे तीन मिनट में रेडी होकर आने के लिए कहता है, तो सांगजी जल्दी से रेडी होकर आ जाती है। फिर दोनों भाई बहन रेस्टोरेंट के लिए निकलते हैं, जहाँ पूरे रास्ते तो सांगजी बस मिरर देख रही थी कि वो ठीक लग रही है या नहीं। तो सांगयान फिर से उसे जशु का नाम लेकर टीज करने लगता है कि कुछ साल पहले तक तो तुम जशु को ब्रदर बुलाया करती थी और अब देख लो तुम दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हो। सांगजी कहती मैं थोड़ी ना सीरियस थी, वो मुझसे बड़े थे इसीलिए मैं थोड़ी रिस्पेक्टफुली बात कर रही थी। सांगयान कहता है कि अच्छा वैसे तो मैं भी तुमसे बड़ा हूँ, पर तुमने तो कभी मुझसे रिस्पेक्टफुली बात नहीं की। सांगजी उसे कुछ कहने जा रही थी कि सांगयान कहता है अच्छा तो मुझे समझ में आ गया कि तुम उसे कब से लाइक करती थी, तुम्हारे हाई स्कूल टाइम से ही ना तुम हमेशा बहाने से मेरे साथ घुमा करती थी, ताकि तुम जशु से मिल सको। इसीलिए सबसे पहले मैं जब अपना सामान जशु के साथ डॉर्मेट्री शिफ्ट करा रहा था तब तुमने मेरी हेल्प करने की बात कही थी, जो अब मुझे समझ में आ रहा है कि तुम जशु से मिलना चाहती थी। उसके बाद जब मॉम डैड शादी में गए थे तब तुमने फोन पर बात सुन ली थी कि मैं अपने दोस्तों के साथ घूमने जा रहा हूँ, तब तुमने सोचा कि जशु भी आएगा, इसीलिए तुम मेरे साथ घूमने के लिए आ गई। अब सांगी तो ये सब सुनकर एम्बेरस हुए जा रही थी, तो अपना भांडा फूटता देख सांगजी उससे प्यार से और रिस्पेक्टफुली बात करने लग जाती है। और यहीं पर एपिसोड नंबर 22 का एंड होता है। पर हमें कैंपिंग वाले रात का फ्लैशबैक दिखाया जाता है, जब दोनों गेम्स खेलने के बाद सोने लगे थे तभी जशु ने उसे प्रॉमिस किया था कि नेशनल हॉलीडे में वो उसके साथ घर जाएगा। तो एपिसोड का एंड यहीं पर होता है। तो ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो do subscribe and hit the bell icon. जल्दी ही मिलते हैं इसके अगले एपिसोड में, तब तक के लिए take care and bye bye.